मध्य प्रदेश के नागदा तहसील की उन्हेल में जैन संत दिव्यानंद सुरीश्वर निराला बाबा द्वारा चल रहे चतुर्मास के अंतर्गत धर्म गंगा बहाई जा रही है। संत के अनुसार चतुर्मास करने वाले धार्मिक कार्य और तप का फल दोगुना हो जाता है।
राजस्थान से चतुर्मास के लिए उन्हेल पधारे जैन आचार्य निराले बाबा द्वारा नगर में धर्म की गंगा बहाई जा रही है और उनके धर्म मार्ग से प्रेरित होकर कई युवा युवती तप आराधना किए जा रहे हैं। इसी के चलते युवाओं के प्रेरक बने एक युवा छात्र ने शुक्रवार को अपने 16 उपवास पूर्ण किए, जिसके बाद तपस्वी के बहुमान के लिए समाज के लोगों द्वारा नगर में वर घोड़ा निकाला गया, जिसमें युवा युवती धार्मिक भजनों पर थिरकते हुए नजर आए। चल समारोह एमबी परिसर में पहुंचने के बाद गुरुवर द्वारा धर्म सभा की गई और स्वामी वात्सल्य का आयोजन किया गया। मयंक की इस तपस्या से प्रेरित होकर कई धर्म प्रेमी अपनी तपस्या जारी रख रहे हैं। नागदा से संजय शर्मा की रिपोर्ट।
मुझे बताएं, इस चतुर्मास में किस तरह का आयोजन किया जा रहा है और क्या इसका पुण्य है, क्या इसका लाभ है?
देखो, चातुर्मास जो होता है वो पुण्य को संचय करने के लिए ही होता है। और पुण्य का संचय जब किसी व्यक्ति को कहीं पर भी लाभ का एहसास होता है तो अपने आप ही वो पुण्य करने के लिए तत्पर हो जाता है। चातुर्मास के अंदर एक नहीं, दो नहीं, असंख्यात तरह के लाभ ही लाभ है। और उसके अंदर सबसे बड़ा लाभ तो क्या है कि मन का शुद्धिकरण, यानी कि परमात्मा की वाणी सुन करके भक्त आत्माओं के मन का शुद्धिकरण हुए, सबसे बड़ा पुण्य लाभ तो ये है। क्योंकि जब तक मन की शुद्धि नहीं होती है तब तक तन भी शुद्ध नहीं होता और धन भी शुद्ध नहीं होता है। तो मन की शुद्धि का सबसे बड़ा पुण्य है और सबसे बड़ा लाभ है। और इसके अंदर तपस्या भी विशेष रूप से कराई जाती है, जिसके अंदर आत्मा को निर्मलचित बनाने का संदेश भगवान महावीर स्वामी जी ने दिया कि जब तक आप तपस्या नहीं करते, तप नहीं करते, तप की अग्नि के अंदर अपनी आत्मा को नहीं तपाते हैं, तब तक आपकी आत्मा निर्मल चित्त नहीं बनती है। और उस आत्मा को निर्मल चित्त बनाने के लिए ही तप का एक बहुत बड़ा विधान भगवान महावीर स्वामी जी ने बताया है। सिर्फ पानी के ऊपर तपस्या करना आज के युग के अंदर बहुत असंभव सी बात लगती है, लेकिन जैन शासन के अंदर पानी के ऊपर ही व्रत किए जाते हैं कि तो भक्तात्मा बिना पानी पिए ही 8-8 व्रत कर लेते हैं। इसके अंदर 24 घंटे भी नहीं खाया पिया जाता। जैसे तपस्या का ये बहुत बड़ा महत्व गिना जाता है और उसी महत्व के माध्यम से ही अन्य धर्मों के अंदर इतनी बड़ी तपस्या का विधान नहीं है, चाहे फिर वो सिखिज्म है, चाहे हिंदुज्म है, चाहे इस्लाम है, उसके अंदर इतना बड़ा तप का महत्व नहीं बताया। भगवान महावीर स्वामी जी ने कहा जितना आप तप करोगे, जितना अपने शरीर को कष्ट देंगे, उतना ही आपका मन मजबूत बनेगा, बोल्ड बनेगा। बिना तपस्या मन भी बोल्ड नहीं पड़ता, इसलिए तपस्या का दौर चल रहा है। चातुर्मास की सबसे बड़ी उपलब्धि और सफलता तपस्या से ही होती है।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।
मध्य प्रदेश के।